नमस्कार दोस्तों, NR study e learning platform पर आपका स्वागत है। पहले तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ में बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं हिंदी के पेपर्स की। तो लगभग हिंदी के हमने दो मॉडल पेपर कर लिए हैं, चाहे आपके पटवारी से रिलेटेड एग्जाम हो जहाँ पर हिंदी हिंदी आती है तो उनके लिए ये एमसीक्यूज़ है, तो जल्दी से जुड़ जाइएगा और महत्वपूर्ण है आपके रीट के लिए। तो चलो दोस्तों चलते हैं आज के क्वेश्चन सीरीज की और बिल्कुल आपका स्वागत है। अगर आप हमें फेसबुक पर लाइव देख रहे हैं तो जल्दी से पेज को फॉलो कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चैनल का लिंक आपको ऊपर मिल जाएगा बिल्कुल। चलो चलते हैं आज के हिंदी सीरीज की और बिल्कुल स्वागत है स्वागत है। चलो तो आपके सामने पहला क्वेश्चन आ रहा है, रीट के लिए अति महत्वपूर्ण चल रहा है, कुल मिला के ये रीट का ही है। तो आपके सामने पहला क्वेश्चन है, भाषा अधिगम में प्राय कठिनाई नहीं आती है। तो आपको बताना है कि भाषा अधिगम में प्राय कठिनाई नहीं आती, किसकी नहीं आती है? संकोची स्वभाव की, आत्मविश्वास की कमी, मानसिक अस्वस्थता या मानसिक स्वस्थता। जल्दी बताए करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए इसमें, जल्दी जल्दी दोस्तों। चलो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर बता देते हैं। ऑप्शन फोर इसका करेक्ट आंसर होगा, मानसिक स्वस्थता। देखो भाषा अधिगम में प्राय कठिनाई नहीं आती है तो मानसिक स्वस्थता की कभी कठिनाई थोड़ी आती है। अगर आपका मानसिक स्वास्थ्य ठीक हो, यदि उसका स्वभाव संकोची और आत्मविश्वास कम हो, तब उन्हें भाषा सीखना में कठिनाई होगी। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर की बात की जाए तो यहाँ पर क्या होगा, ऑप्शन फोर होगा, मानसिक स्वास्थ्य, है ना। तो इसमें कठिनाई नहीं आती है। बाकी अगर आपका संकोची स्वभाव है या आत्मविश्वास में कमी है तो कठिनाई होगी। चलो ऑप्शन फोर जिन्होंने आंसर दिया आपका, आपका जवाब बिल्कुल सही है। चलो चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है, निम्न में से शुद्ध रूप से लिखा वाक्य है। आपको बताना है कि निम्न में से शुद्ध रूप में कौन सा वाक्य लिखा है वो आपको बताना है। किसी आदमी को भेज दो, हम अवश्य ही जाएंगे, तब शायद ये कार्य अवश्य हो जाएगा, कृपया आने का अनुग्रह करें। बताओ इनमें से कौन सा वाक्य शुद्ध वाक्य लिख रखा है, आपको बताना है। जल्दी बताएं, जल्दी अपना करेक्ट आंसर दें। चलो दोस्तों करेक्ट आंसर की बात की जाए तो यहाँ पर होगा किसी आदमी को भेज दो। तो यहाँ पर देखो किसी आदमी को भेज दो, ये वाक्य क्या है, शुद्ध वाक्य, यानी शुद्ध रूप से लिखा गया वाक्य, यानी व्याकरण की दृष्टि से अगर बात करें तो ये बाकी वाले वाक्य आपके क्या है, जबकि जो अन्य दिए गए जो वाक्य है ना तीनों, ये व्याकरण की दृष्टि से क्या है, अशुद्ध है। जबकि व्याकरण की दृष्टि से अगर कोई शुद्ध वाक्य है तो वो है आपका ऑप्शन ए। यहाँ पर देखिए ये सब्जेक्ट है आदमी, और उससे पहले क्या आ रहा है? सब्जेक्ट का विस्तार, यानी किसी आदमी को भेज दो। तो किसी आदमी को भेज दो अर्थात किसी आदमी को, यानी ये आप पहले सब्जेक्ट का विस्तार, उसके बाद आपका संपूर्ण वाक्य आ रहा है। चलो दोस्तों चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। बिल्कुल ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट आंसर है, बिल्कुल। चलो चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। ये लो क्वेश्चन आपके सामने है, शब्दकोश में निम्न में से सर्वप्रथम आने वाला शब्द क्या है? आपको बताना है कि शब्दकोश में निम्न में से सर्वप्रथम आने वाला शब्द क्या है? प्याऊ, परकंप, पलवन या प्रकीर्ण। जल्दी बताएं करेक्ट आंसर क्या होगा। शब्दकोश में सर्वप्रथम आने वाला शब्द, जल्दी। चलो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर बता देते हैं। यहाँ पर प्याऊ, तो प्याऊ हिंदी शब्दकोश के अनुसार देखो प्र से पहले क्या आता है? प आता है, आपको पता है प्र से पहले, आपको पता है जैसे कि मैं लिखता हूँ यहाँ पर देखो सब में प आ रखा है, तो आपको पता है प्र से पहले क्या आता है? प, ये वाला प्र आता है ना, तो ये प आता है तथा य र ल व क्रमशः स्पष्ट है कि यहाँ पर पहले क्या आएगा। देखो एक आपने वो शब्द पढ़े होंगे य र ल व, य र ल व पढ़े ना, तो उनमें सबसे पहले क्या आता है? ये आता है। देखो ये देखो प, ये प आधा प आ रहा है सब में, देखो एक तो पहले में और तीसरे में आधा आधा प आ रहा है, तो परंतु यहाँ पर ये पहला आ रहा है, यानी ये देखो ल बाद में आ रहा है, इसका अर्थ पहला कौन सा आएगा? प्यऊ। तो प्यऊ शब्द आपके शब्दकोश में पहले स्थान पर आएगा। तो इस प्रकार आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसलिए आपको पूरे के पूरे सघोष अघोष ये सारे वर्ण आपको याद होने चाहिए। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए। चलो चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। बिल्कुल बिल्कुल स्वागत है आपका। चलो अगला क्वेश्चन आ रहा है, वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द है। आपको बताना है कि वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध जो शुद्ध शब्द है वो कौन सा है? इच्छा, आह्वान, संगार या प्रत्युष। वर्तनी की दृष्टि से जल्दी से इसका करेक्ट आंसर बताए क्या होगा। चलो दोस्तों करेक्ट आंसर बता देते हैं, ऑप्शन फोर यहाँ पर प्रत्युष, ये यहाँ पर करेक्ट आंसर है। देखो इच्छा आ रहा है परंतु इच्छा नहीं, इसको इच्छा बोलते हैं, तो इच्छा के अंदर क्या आता है? ई आधा छ और ये चा, इच्छा। आह्वान, तो आह्वान ऐसे नहीं लिखते हैं, इसके नीचे र की मात्रा आ जाती है, ये व ने आकर नीचे ऐसे र की मात्रा आ जाती है, तो ये अशुद्ध है। फिर संगार, तो संगार यहाँ पर संगार लिख रखा है, तो संगार में कभी डबल नहीं आता है, ओनली फॉर सिंगल आता है, संग ये ऐसे, तो ये इस प्रकार आएगा, फिर ये आपके संगार शुद्ध होगा। परंतु यहाँ पर पहले ही ऑलरेडी जो ऑप्शन फोर है वो क्या है? शुद्ध है। तो ऑप्शन फोर यहाँ पर क्या शुद्ध शब्द है, बाकी तीनों अशुद्ध है। तो मैंने आपको बता दिया तीनों शुद्ध कैसे होंगे। चलो चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। बिल्कुल अगर आपको समझ में आ रहा हो तो एक निवेदन है कि जल्दी से इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, मज़ा आने वाला है आज के क्लास में। बिल्कुल बिल्कुल स्वागत है, स्वागत है।
चलो दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ चुके हैं। चलो क्वेश्चन आपके सामने है, निम्न में से सकर्मक क्रिया कौन सी है? सकर्मक क्रिया आपको बताना है। हंसना, पढ़ना, सोना, रोना। आपको यहाँ पर बताना है सकर्मक क्रिया है, तो सकर्मक क्रिया कौन सी है आपको करेक्ट आंसर देना है। सकर्मक, सकर्मक का अर्थ क्या होता है? क्रम साथ में होना चाहिए। बिल्कुल बिल्कुल, आपने अगर सकर्मक और अकर्मक दोनों पढ़ रखे, क्रम साथ में होना चाहिए। तो देखिएगा करेक्ट आंसर होगा यहाँ पर ऑप्शन बी या ऑप्शन सेकंड। क्यों? पढ़ना क्या है? पढ़ना अपना आप में क्या है? क्रम है। और बाकी वाले क्या है आपके? ये तो सकर्मक क्रिया हो गई, और बाकी वाले तीनों क्रिया क्या हो जाएगी? अकर्मक, यानी हंसना, सोना, ये जो हंसना है, सोना है, ये रोना है, इसमें क्रम ना होकर क्या होता है? ये एक प्रकार का क्या है? अकर्मक क्रिया, जिसमें क्रम नहीं होता है ना। सोने में कौन सा क्रम होगा, है? रोने में कौन सा क्रम है? जबकि पढ़ने में क्या है आपका क्रम निर्धारित होता है। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन बी होगा यहाँ पर, बिल्कुल ऑप्शन बी, बिल्कुल बिल्कुल, स्वागत है, स्वागत है। जो ऑप्शन बी आंसर दे रहा है बिल्कुल आपका जवाब करेक्ट है, बिल्कुल स्वागत है। चलो दोस्तों चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। देखो अब आ चुका है आपके सामने गद्यांश। चलो इसको छोटा कर देते हैं, समझने में आसानी रहेगी। चलो ये आ चुका है, अब अच्छा सा गद्यांश है। आपको गद्यांश, निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर दिए गए प्रश्नों का उचित उत्तर हमें चुनकर लिखना है। चलो हम गद्यांश पढ़ लेते हैं हम, ये लो। देखो वर्तमान में मेरे लिए, एक बार पढ़ ले, वर्तमान में मेरे लिए और मुझ जैसे बहुत से और लोगों के लिए मध्य युगीनता, भयंकर गरीबी एवं दुर्गति और मध्य वर्ग की कुछ कुछ सतही आधुनिकता का विचित्र मिश्रण है। मैं अपने वर्ग और अपनी किस्म के लोगों का प्रशंसक नहीं था, फिर भी भारतीय संघर्ष में नेतृत्व के लिए मैं निश्चित रूप से मध्य वर्ग की ओर देखता था। ये मध्य वर्ग स्वयं को बंदी और सीमाओं में जकड़ा हुआ महसूस करता था और खुद तरक्की और विकास करना चाहता था। अंग्रेजी शासन के ढांचे के भीतर ऐसा न कर पाने के कारण उनके भीतर विद्रोह की चेतना पनपी, लेकिन ये चेतना उस ढांचे के खिलाफ नहीं जाती थी जिसने हमें रोन दिया था। ये ढांचे को बनाए रखना चाहते थे और अंग्रेजों को हटाकर उसका संचालन करना चाहते थे। ये मध्य वर्ग के लोग इस हद तक इस ढांचे की पैदाइश थे कि उसे चुनौती देना या उसे उखाड़ फेंकने का प्रयास करना इनके बस की बात नहीं थी। चलो आपने गद्यांश पूरा पढ़ लिया है, पढ़ लिया, एक बार आप देख लो। बिल्कुल बिल्कुल, स्वागत है। देखो हिंदी का मॉडल पेपर कर रहे हैं, हिंदी के मॉडल पेपर अक्सर आपको यूट्यूब पर नहीं मिलेंगे। ये एकमात्र स्टडी चैनल है आपका जहाँ पर आपके रीट के टोटल मॉडल पेपर आपको यहाँ पर उपलब्ध हो जाएंगे, जिसमें आपके साइंस और विज्ञान है, ये तो महत्वपूर्ण है ही। चलो चलते हैं। ये लो भाई क्वेश्चन आ चुका है अब आपके सामने।
लेखक किस वर्ग से संबंधित है? बिल्कुल आपको करेक्ट आंसर दिख रहा होगा कि लेखक किस वर्ग से संबंधित है। अरे मध्यम वर्ग की ओर देखता है ना, तो मध्यम वर्ग होगा इसका करेक्ट आंसर। मध्यम वर्ग के बारे में हम बात कर रहे थे अभी, बिल्कुल। देखो अगला क्वेश्चन है, मध्य वर्ग में विद्रोही चेतना का कारण था। मध्य वर्ग साम्राज्यवाद विरोधी था, मध्य वर्ग राष्ट्रवादी था, मध्य वर्ग अंग्रेजों को विस्थापित करके शासन संचालन चाहता था, या उपयुक्त सभी। जल्दी बताओ। देखो बिल्कुल बिल्कुल करेक्ट आंसर क्या होगा यहाँ पर? सी, मध्य वर्ग क्या चाहता था? अंग्रेजों को विस्थापित करके स्वयं शासन चलाना चाहता था। अभी हम हमने अभी पढ़ा, बिल्कुल करेक्ट आंसर, बिल्कुल स्वागत है आपका, बिल्कुल ऐसे ही अपने आंसर देते रहे। चलो अगला आपके सामने है कि गद्यांश में आए भारतीय संघर्ष का संदर्भ है। जो गद्यांश में अभी भारतीय संघर्ष आया था ना बीच में, तो उसका संदर्भ जो संदर्भ है वो किससे संदर्भ बता रहा है यहाँ पर, है ना? भारत का स्वतंत्रता संघर्ष, चीन के विरुद्ध संघर्ष, पाकिस्तान के विरुद्ध संघर्ष, महाशक्तियों के विरुद्ध संघर्ष। चलो करेक्ट आंसर होगा इसका ऑप्शन है भारत का स्वतंत्रता संघर्ष, भारत का स्वतंत्रता संघर्ष, ऑप्शन ए जिन्होंने आंसर दिया बिल्कुल आपका जवाब करेक्ट है, बिल्कुल बिल्कुल। देखो मॉडल पेपर अब अभी हम 25 मॉडल पेपर करेंगे हिंदी के सभी के लगभग, है ना। चलो अगला क्वेश्चन क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा सामाजिक वर्ग ब्रिटिश शासन प्रणाली की उपज था? निम्न में से कौन सा सामाजिक वर्ग ब्रिटिश शासन प्रणाली की उपज था? ऑप्शन ए उच्च वर्ग, सामंत वर्ग, किसान वर्ग या मध्यम वर्ग या मध्य वर्ग। चलो बिल्कुल अभी हम मध्यम वर्ग की बात कर रहे थे तो ऑप्शन फोर ही होगा इसमें, मध्यम वर्ग बिल्कुल करेक्ट आंसर है। चलो ये तो स्पीड में कर रहे हैं। देखो भाषा शिक्षण का आदर्श वातावरण है, आपको बताना है कि भाषा शिक्षण का आदर्श वातावरण क्या है। एक बहुत इंपॉर्टेंट आपको बात बता देता हूँ कि साथ में हमारे हिंदी की जो शिक्षण विधि है उसकी भी एमसीक्यू चल रही है ना। तीस क्वेश्चन है जिनमें से दस क्वेश्चन तो आपके शिक्षण विधियों के आते हैं। तो ये देखो शिक्षण विधि है, भाषा शिक्षण का आदर्श वातावरण है। ऑप्शन ए विद्यार्थियों को अभिव्यक्ति के भरपूर अवसर, ऑप्शन बी भाषागत शुद्धता पर अत्यधिक बल, ऑप्शन सी अध्यापक का एकालाप या ऑप्शन डी दृश्य श्रव्य सामग्री का प्रचुर उपयोग। भाषा शिक्षण का आदर्श वातावरण आपको बताना है। तो चलो दोस्तों करेक्ट आंसर आपको बता देते हैं, बिल्कुल स्वागत है आपका। चलो ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा, विद्यार्थियों को अभिव्यक्ति के भरपूर अवसर देना, ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। बिल्कुल स्वागत है आपका, ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट आंसर है। चलो चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। ये रहा आपके स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन दिख रहा है आपको। चलो बिल्कुल बिल्कुल स्वागत है, स्वागत है, बिल्कुल जय श्री कृष्णा, बिल्कुल जय श्री राम, बिल्कुल। चलो ऑप्शन आपके सामने है कि क्वेश्चन है कि किस शब्द का संधि विच्छेद सही नहीं है।
देखो आपको बताना है कि किस शब्द का संधि विच्छेद आपको सही नहीं लग रहा है या सही नहीं है। ऑप्शन ए देखो यहाँ पर प्र प्लस उड प्रौढ़, ऑप्शन बी नी प्लस ऊन न्यून, अम्बु प्लस उर्मी अनमुर्मी, फिर ऑप्शन फोर है सची प्लस इंद्र सचिंद्र। जल्दी बताओ करेक्ट आंसर, जल्दी करेक्ट आंसर बताए। चलो दोस्तों जल्दी से करेक्ट आंसर अपना बता दीजिएगा, क्या होगा इसका करेक्ट आंसर। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। चलो दोस्तों करेक्ट आंसर बता देते हैं। इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी नी प्लस ऊन, यहाँ पर गलत होगा। देखो नी की यहाँ पर देखो नी न्यून, तो न्यून यहाँ पर पहले ही इसने क्या ले ली, छोटी मा, ये बड़ी मात्रा ले ली, परंतु यहाँ पर जो मात्रा आएगी वो छोटी मात्रा आएगी, यानी ये नी आगे आएगा ना, ये इस प्रकार होगा नी प्लस ऊन, फिर आपके न्यून आएगा, है ना। कंफ्यूज नहीं होना, बाकी वाले तीनों राइट है, परंतु सही नहीं है वो आपका ऑप्शन बी नहीं है, तो क्योंकि ये आपका बड़ा नहीं आ रहा है, यहाँ पर छोटा नहीं आएगा, तो फिर छोटा नहीं होने के बाद आपके बड़ा नहीं यहाँ पर गलत है, इसलिए छोटा नहीं आएगा बिल्कुल, नी प्लस ऊन यहाँ पर न्यून, है ना। चलो चलते हैं अगले क्वेश्चन के, बिल्कुल स्वागत है आपका। देखो पूरा मॉडल पेपर आपको करना है बिल्कुल। चलो अगला क्वेश्चन है आपके सामने, प्रत्येक पाठ के प्रारंभ में होना चाहिए, प्रत्येक पाठ के प्रारंभ में क्या होना चाहिए? पाठ का सार, परिशिष्ट, प्रस्तावना या अभ्यास। चलो जल्दी से अपना करेक्ट आंसर दे दे। चलो बता देते हैं करेक्ट आंसर। बिल्कुल बिल्कुल, स्वागत है स्वागत है। देखो क्वेश्चन ये है कि यहाँ पर प्रत्येक पाठ के प्रारंभ में हमेशा प्रस्तावना का होना बहुत जरूरी है, क्योंकि प्रस्तावना के माध्यम से हम चार पांच क्वेश्चन देते हैं प्रस्तावना में, और उन पांच क्वेश्चनों के उत्तर हम बालकों से लेते हैं, और उन्हीं क्वेश्चनों को आधार मानते हुए हम पाठ्यक्रम की जो पाठ्यक्रम है वो शुरू करते हैं, अपनी क्लास को शुरू करते हैं। तो सर्वप्रथम हमें क्या देनी चाहिए? प्रस्तावना देनी चाहिए। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन सी होगा बिल्कुल, जिन्होंने ऑप्शन सी आंसर दिया बिल्कुल आपका जवाब करेक्ट है। बिल्कुल स्वागत है। चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। क्लास कैसी लग रही है दोस्तों? ये क्लास फेसबुक पर ओनली फॉर तीस मिनट चलेगी, वैसे तीस मिनट की होगी, और फिर आप ऊपर जो लिंक दे रखा है आपको यूट्यूब का, तो उसको ऑन कर लीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बिल्कुल स्वागत है आपका। तो आपके सामने क्वेश्चन है, देखो रंगमंच पर पर्दे के पीछे का स्थान कहलाता है। आपको बताना है कि रंगमंच पर पर्दे के पीछे का स्थान क्या कहलाता है, वो आपको बताना है। नेतृत्व, नेपथ्य, प्रेक्षागृह या अलिंद। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा नेपथ्य, है ना। तो ये इसका करेक्ट आंसर है यहाँ पर। नेपथ्य का अर्थ क्या होता है? यानी बंद होना, यानी रंगमंच पर पर्दे के पीछे का स्थान, इसका अर्थ होता है बंद होना, है ना। चलो चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। नया क्वेश्चन था, कोई बात नहीं। चलो अगला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। क्वेश्चन क्या है ये लो।
इंद्र के पर्यायवाची शब्दों का समूह है। इंद्र का पर्यायवाची शब्दों का सही समूह कौन सा है आपको बताना है। वैनतेय, चंद्रमौली, सुरपति, देवराज। Option B Madhva, Purandar, Sachipati, Vasav. Option C Surapati, Purandar, Upendra, Anshumali. Option D Vainateya, Madhva, Surapati, Vasav. जल्दी बताओ करेक्ट आंसर। इंद्र के पर्यायवाची शब्दों का सही आपको बताना है। देखो चलो आपको करेक्ट आंसर बता देते हैं। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा मध्वा, पुरंदर, सचिपति और वासव। यह है आपके इंद्र के पर्यायवाची शब्द। मध्वा, पुरंदर, सचिपति, वासव। मध्वा, पुरंदर, सचिपति, वासव, ये आपके इंद्र के पर्यायवाची शब्दों का सही समूह। Option B correct answer. चलो चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। ये रहा आपके स्क्रीन पर अगले क्वेश्चन। अरे क्या बात है, सो तो नहीं गए। चलो चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। ये रहा आपके स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन है, भाषा प्रवाह तथा अभिव्यक्ति कौशल के मूल्यांकन का उपयुक्त तरीका है। आपको बताना है कि भाषा प्रवाह तथा अभिव्यक्ति कौशल के मूल्यांकन का उपयुक्त तरीका कौन सा है। लिखित परीक्षाएं, वस्तुनिष्ठ परीक्षण, मौखिक वार्तालाप या इनमें से कोई नहीं। भाषा का प्रवाह, अभिव्यक्ति कौशल, सामने दिख रहा है करेक्ट आंसर इसका, ये तो आपको आ जाना चाहिए। चलो दोस्तों बता देते हैं करेक्ट आंसर होगा। अरे मौखिक वार्तालाप। देखो मौखिक वार्तालाप भाषा का प्रवाह मतलब बोलना, तो जब आप बोलोगे तभी तो उसका मूल्यांकन हो पाएगा। आपकी अभिव्यक्ति कौशल का मूल्यांकन कब हो पाएगा? जब आपसे मौखिक वार्तालाप की जाएगी। तो मौखिक वार्तालाप के माध्यम से हम अभिव्यक्ति कौशल के मूल्यांकन का हम ले सकते हैं आराम से। भाषा प्रवाह तथा अभिव्यक्ति कौशल के मूल्यांकन का तरीका बता सकते हैं या उसका मूल्यांकन कर सकते हैं। चलो दोस्तों चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। बिल्कुल बिल्कुल स्वागत है आपका। चलो ये रहा आपके स्क्रीन पर क्वेश्चन। अधोलिखित शब्द युग्म का सही अर्थ विकल्प चुनिए। अनुलंब और अगला है आपके अनुलग्न। तो यहाँ पर देखिए एक और दे रखा है आपका अनुलंब और एक और दे रखा है अनुलग्न। ऊर्ध्वाकार अर्थात समय के अनुसार, ऊपरी यानी जुड़ा हुआ, अनिश्चित किसी के साथ जुड़ा हुआ, लंबाई के अनुसार यानी शुभ काल। चलो बताओ जल्दी से करेक्ट आंसर। सही विकल्प आपको चुनना है, जल्दी से अपना करेक्ट आंसर दे दीजिएगा। क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? बिल्कुल बिल्कुल स्वागत है। चलो दोस्तों करेक्ट आंसर इसका बता देते हैं। ऑप्शन सी यानी ऑप्शन थर्ड यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा, यानी सही अर्थ विकल्प चुनिए। तो यहाँ पर अनिश्चित यानी किसी के साथ जुड़ा हुआ, यानी अनुलंब का अर्थ होता है अनिश्चित तथा तथा अनुलग्न का अर्थ क्या होता है? किसी के साथ जुड़े होने से। तो यहाँ पर अनुलंब का अर्थ बताना था और अनुलग्न का अर्थ बताना था। तो देखो अनुलंब का होता है अनिश्चित और अनुलग्न का हो जाएगा आपके किसी के साथ जुड़ा हुआ। अनुलग्न क्या होता है? जुड़ता ही है। अनुलंब क्या होता है? अनिश्चित होता है। चलो ऑप्शन सी यानी ऑप्शन थर्ड यहाँ पर करेक्ट आंसर था।
चलो देखो क्वेश्चन कैसे लग रहे हैं आपको, और जो पढ़ाने की शैली आपको पसंद आ रही है नहीं आ रही है तो कमेंट करके बता सकते हैं। ये आपका परिवार है, इसे आप अपना परिवार समझे। बिल्कुल। अगला आपके सामने क्वेश्चन है, पंडित दूध पीता है, इस वाक्य में कारक कौन है? पंडित दूध पीता है, इसमें इस वाक्य में कारक क्या है? कारक कर्ता ने कर्म को करण से संपादन के लिए अपादान से अलग, वो कारक है ना। तो आपको बताना ऑप्शन है कर्म करण, संपादन संबंध, कर्ता कर्म या उपयुक्त में से कोई नहीं। पंडित दूध पीता है। चलो दोस्तों जल्दी बताओ। बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, कर्ता एवं कर्म। देखो पंडित कौन है? पंडित है अपना कर्ता, यानी पंडित है आपका कर्ता, और कर्म क्या कर रहा है? दूध, दूध को पीता है ना, तो दूध क्या है यहाँ पर? कर्म है ना, तो कर्म हो गया दूध और पंडित हो गया आपका कर्ता। चलो ऑप्शन थर्ड यहाँ पर करेक्ट आंसर है, बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन थर्ड। मजा आ रहा है? देखो ऐसे ही क्वेश्चन चलाएंगे हम। चलो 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 ये लो भाई, ये लो। अब आपके सामने क्वेश्चन आ चुका है, ज्ञ को वर्णमाला में माना जाता है। ज्ञ क्या है? संयुक्त व्यंजन, स्वर संधि या अनुस्वार या व्यंजन। चलो दोस्तों जल्दी से बता देते हैं। बिल्कुल बिल्कुल, देखो संयुक्त व्यंजन माना जाता है इनको, संयुक्त व्यंजन ही कहेंगे ना, तो ये आपके संयुक्त व्यंजन कहलाता है, क्योंकि ज्ञ है, सत्रिय है, त्र्य है, ये तीनों क्या है? संयुक्त व्यंजन है, तीनों है ना नीचे वाला वो, एक तो ज्ञ, सत्रिय, त्र्य, ये तीनों क्या है आपके? संयुक्त व्यंजन है। और जैसे कि आपको पता है ज्ञ किससे बना है ये, ये एक तो ज से और ज के साथ आप ये त्र मिला दो तो ये आपके ज्ञ बन जाएगा ना। चलो चलो दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। बिल्कुल कोई भी कंफ्यूजन हो तो आप कमेंट में बता सकते हैं, लगभग आपके कंफ्यूजन का सॉल्यूशन कर दिया जाएगा। चलो कनक शब्द का अर्थ समूह चुनिए, कनक शब्द का अर्थ समूह चुनिए, कनक शब्द का अर्थ समूह चुनिए। ऑप्शन ए है यहाँ पर वृक्ष स्वर्ण धतुरा, ऑप्शन बी है स्वर्ण धतुरा गेहूं, ऑप्शन सी है स्त्री प्लस आभूषण, और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। जल्दी कनक शब्द का अर्थ चुनिए, कनक शब्द का जल्दी से आंसर बता दीजिएगा क्या होगा इसका करेक्ट आंसर। चलो दोस्तों करेक्ट आंसर बता देते हैं। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा स्वर्ण धतुरा गेहूं, स्वर्ण धतुरा गेहूं। तो ये इनके भिन्न भिन्न अर्थ हैं। तो चलो दोस्तों चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो यानी स्वर्ण धतुरा गेहूं इनका एक ही अर्थ है आपके कनक, है ना। चलो बिल्कुल बिल्कुल स्वागत है, स्वागत है बिल्कुल। ऑप्शन अब आपके सामने क्वेश्चन आ रहा है, निम्न में से किस शब्द में बहुव्रीहि समास है? बहुव्रीहि समास किसमें है आपको बताना है। चौराहा, पंचेसी, पंसेरी, शताब्दी और पंजाब।
जल्दी, बहुवीरी समाज, जल्दी बताए करेक्ट आंसर क्या होगा इसका। जल्दी दोस्तों अपना करेक्ट आंसर दे दीजिएगा। बहुवीरी समाज कौन सा होगा? बहुवीरी समाज इनमें से किसमें है? चलो दोस्तों करेक्ट आंसर बता देते हैं। यहाँ पर ऑप्शन फोर होगा पंजाब। देखो पंजाब यानी पांच नदियों वाला क्षेत्र, अर्थात पंजाब राज्य इस शब्द में बहुवीरी समाज है। बहुवीरी समाज क्या होता है, चलो मैं आपको बता देता हूँ। देखो बहुवीरी समाज होता है कि जब कोई शब्द अपने शाब्दिक अर्थ के अलावा, यानी समाज विक्रय करने के बाद, शाब्दिक अर्थ यानी पंजाब यानी पांच नदियों वाला क्षेत्र, यानी शाब्दिक अर्थ के अलावा किसी अन्य विशिष्ट अर्थ का बोध कराता है, उन्हें क्या कहते हैं हम? बहुवीरी समाज कहते हैं। यानी विशिष्ट अर्थ का बोध करा रहा है, बाकी चौराया, चार रस्तों वाला, शताब्दी वगैरह। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर ऑप्शन फोर होगा, यानी पंजाब यानी पांच नदियों वाला क्षेत्र। चलो दोस्तों चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। बिल्कुल जिन्होंने ऑप्शन फोर आंसर दिया बिल्कुल आपका जवाब करेक्ट है। तो चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। अब आपके सामने क्वेश्चन है, किस शब्द में ल प्रत्यय रूप में नहीं आया है? किस शब्द में ल प्रत्यय रूप में नहीं आया है? ऑप्शन ए है कुशल, ऑप्शन बी है मृदुल, ऑप्शन सी है विमल, ऑप्शन डी है रोमल। जल्दी बताए करेक्ट आंसर क्या होगा। चलो दोस्तों करेक्ट आंसर बता देते हैं। इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन थर्ड, यानी ऑप्शन सी विमल। तो देखो विमल एक खुद शब्द है, विमल क्या है? एक खुद शब्द है, तो इसमें ये पूर्ण रूप से शब्द है। बाकी कुशल के अंदर ल प्रत्यय लगा है, बाकी इसके मृदुल में लगा है और रोमन में और रोमल में इनमें लगा है। तो सभी में तीनों में आपके ल प्रत्यय, परंतु विमल तो एक खुद शब्द है ना, तो ये तो खुद एक नाम है, तो इसमें कोई आपका प्रत्यय नहीं होगा। चलो चलते हैं, बिल्कुल बिल्कुल स्वागत है आपका। ऑप्शन थर्ड यहाँ पर करेक्ट आंसर है। बिल्कुल दोस्तों अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है। देखो विसर्ग संधि का उदाहरण है, आपको बताना है कि विसर्ग संधि का उदाहरण कौन सा है। अतएव, विस्मरण, उच्चारण या विसर्ग। अतएव, विस्मरण, उच्चारण और विसर्ग। जल्दी। चलो दोस्तों करेक्ट आंसर आपको बता देते हैं। बिल्कुल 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 जल्दी बताएं। बिल्कुल स्वागत है, स्वागत है। चलो दोस्तों करेक्ट आंसर की बात की जाए तो ऑप्शन ए होगा अतएव, यानी अत प्लस एव। आपको पता है इसका संधि विच्छेद क्या होता है? अत के पास ये विसर्ग प्लस एव, तो हम क्या लिखते हैं? अतएव, है ना। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए। तो ऑप्शन ए में अतएव में आपके विसर्ग संधि है ना। चलो चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर।
चलो भाई, ये रहा आपके स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन कैसे लग रहे हैं? भाषा शिक्षक को एक बहुसांस्कृतिक कक्षा में किस बात पर बल देना चाहिए? देखो क्वेश्चन है कि भाषा शिक्षक को एक बहुसांस्कृतिक क्लास है, यानी भाषा का शिक्षक है, एक बहु बहुसांस्कृतिक क्लास है, तो उसमें उस शिक्षक को किस बात पर बल देना चाहिए, है ना? बच्चों का भाषा प्रयोग के अधिक से अधिक अवसर देना, पाठ्य पुस्तक के प्रत्येक पाठ को भली भांति समझाना, बच्चों को व्याकरण सिखाना, स्वयं द्वारा भाषा का शुद्ध प्रयोग करना। जल्दी दोस्तों अपने करेक्ट आंसर बताया। बिल्कुल बिल्कुल क्वेश्चन बहुत ही ज़बरदस्त है और तगड़ा है। देखो करेक्ट आंसर की बात की जाए तो बच्चों को जितने ज़्यादा अगर हम अवसर देंगे ना तो उतना ज़्यादा उत्साहित होगा। अगर हम ही उस चीज़ का उपयोग कर रहे हैं और बच्चे निष्क्रिय रूप से सुन रहे हैं तो उस समय अधिगम बच्चे नहीं कर पाते हैं। तो इसलिए उस समय उस टीचर का, उस शिक्षक का फर्ज बनता है कि बच्चों का भाषा प्रयोग के अधिक अधिक से अधिक उसको अवसर प्रदान करें, जिससे वो भाषा का भली प्रकार से उपयोग कर सके। तो ये होता है कि आप जितना ज़्यादा बच्चों को अवसर दोगे तो वो उतना ज़्यादा आगे बढ़ेगा। अगर उसको अवसर ही नहीं, नहीं दिया जाए तो क्या होगा, वो अपना टैलेंट वहीं तक उसका सीमित हो जाएगा। इसीलिए तो कहते हैं कि बच्चों को अवसर देना चाहिए कि नहीं, आगे आना चाहिए। तो आगे आने के बाद उसका हौसला बढ़ता है और वो बढ़ता ही चला जाता है। चलो दोस्तों चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। बिल्कुल स्वागत आपका। क्वेश्चन है आपके सामने, कौन सा शब्द ईन प्रत्यय के योग से नहीं बना है? आपको बताना है कि ईन प्रत्यय के योग से कौन सा शब्द नहीं बना है। मनोहारिन, नमकीन, युगिन, ग्रामीण। बिल्कुल बिल्कुल जल्दी बताएं। देखो यहाँ पर दिमाग लगाने की आवश्यकता है कि कौन सा शब्द यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। चलो दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, मनोहारिन में यहाँ पर ईन प्रत्यय नहीं जुड़ा है। कुछ कुछ यहाँ पर ऑप्शन फोर कर रहे हैं, ऑप्शन फोर में ईन प्रत्यय जुड़ा है। ग्राम प्लस ईन, ग्राम प्लस ईन लिखते हैं तब आता है ग्रामीण। देखो मैं बता देता हूँ, ग्राम प्लस ईन, देखो जैसे ग्राम प्लस ईन, जब ग्राम प्लस ईन इसको हम शामिल करेंगे तो क्या आएगा, ग्रामीण, है ना, न का ण बन जाता है। और युगिन का तो युग प्लस इन, और नमकीन का तो नमक प्लस इन। अब मनोहारिन में इन प्रत्यय कैसे लाओगे, तो नहीं होगा। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन ए होगा। बिल्कुल देखो शब्दों को तोड़ना सीखो और उनका सार्थक अर्थ बनना चाहिए, यानी उनका करेक्ट अर्थ आना चाहिए, यानी संधि विच्छेद करने के बाद उनके अर्थ बनने चाहिए। अगर अर्थ बन रहे हैं तो बिल्कुल सही है, अगर नहीं बन रहे हैं तो उनमें कोई प्रत्यय नहीं, कोई उपसर्ग नहीं। तो ये वही यहाँ पर बात हो रही है। चलो बिल्कुल ऑप्शन है यहाँ पर करेक्ट आंसर है। चलो चलो बिल्कुल क्लास में मजा आ रहा है, बिल्कुल बिल्कुल, मजा आ रहा है तो सभी को दो, सभी को शेयर करो। अनजान सुजान सदा कल्याण, अनजान सुजान सदा कल्याण लोकोक्ति का भावार्थ है। आपको बताना है कि अनजान सुजान सदा कल्याण लोकोक्ति का भावार्थ क्या है। अनजान और सुजान के साथ सदैव लाभ मिलता है। बोला बाला ज्ञानी कल्याणकारक होता है। मूर्ख और ज्ञानी दोनों मजे में रहते हैं। मूर्ख स्वयं को ज्ञानी समझकर नुकसान पहुंचाता है। जल्दी बताओ करेक्ट आंसर। बिल्कुल बिल्कुल, स्वागत है। चलो दोस्तों करेक्ट आंसर बता देते हैं। अच्छी लोकोक्ति है ये। देखो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन थर्ड यहाँ पर, मूर्ख और ज्ञानी दोनों में मजे में रहते हैं। क्या रहते हैं? दोनों मजे में रहते हैं। कहते हैं ना अनजान सुजान सदा कल्याण जय हो, है ना। क्या मूर्ख और ज्ञानी दोनों मजे में रहते हैं। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन थर्ड होगा यहाँ पर। बिल्कुल स्वागत है आपका। चलो दोस्तों चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। आज की हमारी हिंदी की सीरीज चल रही है, टॉप सीरीज है ना। पाक्तन शब्द में उपसर्ग एवं मूल शब्द का सही विकल्प है। आपको बताना है कि पाक्तन शब्द में उपसर्ग एवं मूल शब्द का सही विकल्प कौन सा है, ये आपको बताना है। प्रा प्लस तन, प्राक प्लस तन, पर प्लस तन, प्रा प्लस कतन। कथन नहीं कतन है ना। चलो जल्दी बताओ करेक्ट आंसर। पाक्तन आधा क है, पाक प्लस तन, बिल्कुल करेक्ट आंसर ऑप्शन बी होगा। पाक आधा क प्लस तन, पाकतन हो जाता, बिल्कुल। उपसर्ग और मूल हो गया आपके, उपसर्ग और ये मूल शब्द। चलो चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। ये रहा आपकी स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन। कवि शब्द में कौन सी संज्ञा है? कवि व्यक्तिवाचक, जातिवाचक, द्रव्यवाचक या इनमें से कोई नहीं? बिल्कुल कवि क्या है? अरे कवि एक जाति है। कवि क्या है? एक जाति है। तो कवि जातियों का बोध कराता है। ये कवि की बात को थोड़ी कर रहा है। अब इसमें इसमें कितने भी कवि आ सकते हैं, यानी एक जाति है कवि की, तो जातिवाचक जातिवाचक संज्ञा होगी। चलो दोस्तों अगले क्वेश्चन आपके सामने है कि विद्यार्थियों में भाषा की रुचि का विकास करने का उपयुक्त उपाय है। विद्यार्थियों में भाषा की रुचि का विकास करने का उपयुक्त उपाय कौन सा है? ऑप्शन ए है विद्यार्थियों के व्याकरण के ज्ञान को बढ़ाना, विद्यार्थियों को पाठ्य पुस्तकें पढ़वाना, विद्यार्थियों को मौखिक रूप से अधिक अधिक समझाना या उपयुक्त सभी। चलो जल्दी से बताओ। देखो विद्यार्थियों में भाषा की रुचि का विकास करना है तो कैसे करोगे?
चलो दोस्तों करेक्ट आंसर बता देते हैं। ऑप्शन थर्ड यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। विद्यार्थियों को मौखिक रूप से जितना ज़्यादा आप समझा सको समझाओ, क्योंकि बच्चा या बालक जब मौखिक रूप से सीखता है तो जल्दी सीखता है। अगर किताबी ज्ञान सीखेगा तो वो बाहरी नॉलेज को प्राप्त नहीं कर पाएगा। इसलिए बालक को मौखिक ज्ञान होना अति आवश्यक है और आज के समय में तो मौखिक ज्ञान होना बेहतरीन यानी एक तरीके से वरदान साबित हो रहा है। इसलिए मौखिक ज्ञान अति आवश्यक है। मौखिक ज्ञान के माध्यम से ही वो अपने भाषा कौशल का विकास कर पाता है। चलो चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। बिल्कुल बिल्कुल, ये भी तो मौखिक कौशल ही है जो हम पढ़ा रहे हैं, ये मौखिक कौशल है, तो वही चीज उसी वही चीज़ होती है यहाँ पर। दुष्ट अपनी दुष्टता नहीं छोड़ता, दुष्ट अपनी दुष्टता नहीं छोड़ता के लिए उपयुक्त लोकोक्ति कौन सी है? जो दुष्ट होता है वो अपनी दुष्टता नहीं छोड़ता, तो उसके लिए उपयुक्त लोकोक्ति आपने बतानी है। ऑप्शन ए है यहाँ पर खिसी यानी बिल्ली खंबा नोचे। ऑप्शन बी है गंगा गए तो गंगा दास, जमुना गए तो जमुना दास। ऑप्शन थर्ड है यहाँ पर कब हूँ निरामिष होए ना कागा। ऑप्शन फोर है जिस पतल में खाना उसी में छेद करना। जल्दी बताया करेक्ट आंसर क्या होगा इसका, जल्दी दोस्तों। बिल्कुल बिल्कुल स्वागत है आपका, स्वागत है, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। चलो दोस्तों करेक्ट आंसर आपको बता देते हैं। ऑप्शन थर्ड यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा कब हूँ निरामिष होए ना कागा। तो ये यहाँ पर उपयुक्त लोकोक्ति बैठेगी कि दुष्ट अपनी दुष्टता कभी नहीं छोड़ता। चलो लास्ट आपके सामने एक क्वेश्चन दिख रहा होगा, निम्न में से कौन सा वर्ण स्पर्शी संग्रसी है? स्पर्शी भी है संग्रसी भी है, तो कौन सा है? ज स ट ह। देखो करेक्ट आंसर बता देते हैं। च वर्ग आपने सुना होगा, तो च वर्ग के अंदर ज आता है ना, ज पर झंडा है ना, झंडा, तो ज ज आपका क्या है, एक संग्रसी व्यंजन है और स्पर्शी व्यंजन भी है, तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन एक। चलो दोस्तों आज की क्लास आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और पेज को फॉलो कर लीजिएगा, टेलीग्राम से जुड़ जाइएगा। बाकी चैनल को सब्सक्राइब करना है ही, बाकी आप हमारे N R study N C R T channel को भी सब्सक्राइब कर लेवे, वहाँ पर आपको एन सी आर टी के नोट्स उपलब्ध हो जाएंगे। चलो दोस्तों हमारे साथ बने रहने के लिए आपका तहे दिल से धन्यवाद, शुक्रिया। मस्त रहे, व्यस्त रहे।